यह जो प्रोड़क्ट है यह PA500 मतलब यह जो प्रोड़क्ट है यह PA series के नाम से जानी जाती है इसमें PA500 kg capacity, 600 kg capacity, 800 kg capacity, 1000 kg capacity, 1200 kg capacity इस तरीके से range आती हम लोग usually PA500, PA1000 और PA1200 यह दो range maintain करते हैं अगें इसमें दो quality आती हैं, एक हम लोग yellow series maintain करते हैं, एक हम red series maintain करते हैं मैं सबसे पहले तो discuss करूँ PA500, PA500 में red series और yellow series में क्या difference है पहला फरक, red series की motor 4 होती है, जो थोड़ी सी महंगी भी होती है, look भी अच्छा होता, quality भी better है yellow series की motor compare to that, थोड़ी सी हलकी quality की होती है, round quality होती है जो red series है, मैं आपको बता दूँ, यह सारे जो difference मैं भी आपको बता रहा हूँ, यह सब PA500 की हैं यह नि 500 kilo capacity का जो hoister जिसे PA500 का जाता है, मैं उसके difference बता रहा हूँ आपको पहला difference motor का है, उसमें 4S motor आती है, इसमें round motor आती है, दूसरा जो difference है वो wire rope का है अगर हम red series में जाते हैं, तो 5mm का wire rope हम लोग import करते हैं, अगर हम yellow series में जाते हैं, तो 4mm का wire rope यूज होता है तीसरा difference आता है remote का, जो yellow series जो है, उसमें black color का एक single switch वाला traditional button वाला remote control आता है और अगर हम red series में जाते हैं, तो ये जो दो switch वाला और जो heavy duty का remote आता है, जिसका life span वो black वाले switch वाले से better है ये heavy वाला remote आता है, motor का design केलाव motor की quality भी heavy आती है, और तीसरा, लियो के अंदर neutral brown color की packing आती है, जबकि इसमें crossby के अंदर आपकी colored packing आती है और तीसरा बत, crossby में जब हम दो-दो piece के उपर, दो-दो piece की अगें लकड़े की पेटी की packing भी आती है yellow series में एक cartoon में दो PA hoist आएंगे, मतलर total cartoon packing आएगी, उसमें लकड़े की packing नहीं आती transport में कपड़े का पेटी होना safety की द्रिष्ठी से better है red series की hoist, yellow series की hoist से थोड़ी सी quality wise भी better है और price भी high है PA 500 में अगर capacity को define करना हो, या PA 1200 में capacity को define करना हो, तो इसका मतलब भी होता है कि अगर आप machine को इस तरीके से double करके operate करते हैं तो वह 500 kg का load उठाती है, अगर आप इस तरीके से